इस बुलिटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ चंदर शेखर जोशी इस बुलिटिन में हम आपको रूबरू करवाते हैं दुनिया भर की हलचल से तो आएए शुरुवात करते हैं और सबसे पहले आपको दिखाते हैं अंतराश्ट्री सुर्खियां प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का रूस की राजधानी मौस्कोव में भवियस्वागर प्रधान मंत्री मोदी रूस की राश्ट्रपती पुतिन से करेंगे मुलाकात 22 में भारत रूस अंतराश्ट्री अशिखर सम्मिलन में लेंगे भाग नाटो बैठक से एक दिन पहले तावर तोड हमलों से दहला युकरेन युकरेन के पाँच शहरों में हुए रूसी हमलों में कम से कम 36 लोगों की मौत दरजनो घायल कीव में बच्चों का अस्पताल भी आया हमले की चपेट में फ्रांस में किसी भी दल को इसपष्ट बहुमत न मिलने के चलते राजनेतिक गतिरोद राश्ट्रपती मैकरों ने प्रधान मंत्री गैब्रियल अताल के इस्तिफे को किया नामंजूर संसदिय चुना हुए बड़े उलट फेर में वाम दलों का शांदार प्रदर्शन पहले चरण में सत्ता की दहलीज पर पहुंसने वाली धुर्दक्षिन पंथी पार्टी को करारा जटका राश्ट्रपती जो बाइडन ने डेमोक्रेट के सांसदों को किया इस परष्ट राश्ट्रपती की दोड से नहीं हटेंगे पीछे डेमोक्रेट सांसदों के पत्र के जवाब में कहा ट्रम्प के खिलाब फिर से चुनाव लड़ने के लिए हैं दिर्ध प्रतिबद सत्ता समालने के बाद एक्शन मोड में बिटेन की नई सरकार प्रधान मंत्री कीर स्टारमर देश के दो दिवसिया दोरे पर वित्त मंत्री रेचल रीप्स ने की राश्ट्रिय मिशन की घोशना और आईए सबसे पहले आपको लिए चलते हैं योरोप की ओर रूस और आउस्ट्रिया की तीन दिवसिये यात्रा के पहले हिस्से में मौस को पहुँचे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का हवाई अड्डे पर भव्य स्वागत किया गया रूस के उपर प्रधानमंत्री टैनिस मंठुरो ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की आगवानी की रूस यात्रा पर मौस को पहुँचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का होटल पहुँचने पर लोगों ने भव्य स्वागत किया झाल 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 मिली हैं वहीं रिपब्लिकन और दक्षिल पंथी पार्टियों को 60 सीटे मिली हैं फ्रांस की संसद नेशनल एसेंबली में बहुमत का जादू याकला दो सो नवासी है किसी भी राजनेतिक दल को पूर बहुमत नहीं मिल पाने के कारण फिलहाल राजनेतिक गतिरोत का सामना है नए पधान मंत्रियों सरकार के गठन के लिए हफ़तों से लेकर महीनों तक राजनेतिक बातचीत जारी रह सकती है सरकार बनाने में समय लगेगा हम जानते हैं कि प्रतिकूल परिस्तितियों से कैसे निपटना है हम जानते हैं कि दूसरों के साथ कैसे काम करना है और हम चार सप्ता से यही कर रहे हैं ऐटरमार को फ्रांस के पधान मंतरी गेभरियल अताल ने अपना इस्तीफा राश्पती माक्रो को सौप दिया लेकिन उन्होंने इसे मंजूर नहीं किया अताल ने बताया कि माक्रो ने उन्हें पत पर बने रहने के लिए कहा है नेशनल रैली के अध्यक्ष ने पार्टी को मिली अतिहासिक बढ़त को महतपूर बताया है हाला कि नतीजे उनकी उमीदों से काफी कम रहे पार्टी अध्यक्ष और नेशनल रैली की तरफ से पधारमत्री पत के उमीदवार जाडन बर्डेला ने राश्पती माकरों पर फ्रांस को अनिशित्ता और आईस्थित्ता में धकेलने कारोप लगाया है वहें वाम गडबंधन NFP में वाम पंथी, फ्रांस अनबोड पार्टी, उदारवादी सोचलिक पार्टी, ग्रीन एकल्जिस पार्टी, फ्र्रंच कमनिस्ट पार्टी, वाम पंथी, पैलेस, पब्लिक और दूसरी कई छोटी पार्टियां शामिल है इस गड़बंधन के सभी दलों ने मिलकर कोई नेता नहीं चुना था फ्रांस के पीम के लिए सबसे मजबूत नाम जीन लियूक मेलेचॉन को बना जा रहा है उनकी पहचान एक तियस तर्रार नेता की है फ्रांस के अनबोर्ट गड़बंधन में सबसे बड़ी पार्टी है इस चुनाव में महिलाओं के पतिनी जुत में दोहजार बाइस के मुकाबले एक दशमलो तीन पतिशत की गिरा और दर्च की गई है पिछली संसत में ये आकड़ा 36 पीसदी का था दोहजार सत्ता में सबसे अधिक 38.8 मेलाओं की नुमाइंदगी थी फ्रांस के संसती चुनाओं के पहले दोर के जारी सरवेक्षडों में देश की राजनीत में धूर दक्षिर पंथी पार्टीयों को बढ़त के अनुमान लगाते हुए कहा गया था कि वे पहली बार सत्ता के करीब पहुँचते दिखाई दे रहे हैं हाला कि इसके बाद माकरो की पार्टीयों और वाम गडबंधन ने दक्षिर पंथी गडबंधन को सत्ता से दूर रखने के लिए करीब 217 उमीद्वारों को वापस ले लिया था और इसका नतीजा भी देखने को मिला तो फ्रांस में संसदिय चुनाओ प्रणाली और वहाँ पर राष्ट्रपती प्रणाली क्या कुछ होती है कैसे होती है यह हम आपको बताने की कोशिश करेंगे आईए आपको बताते हैं कि किस तरह से फ्रांस के अंदर जो चुनाव प्रणाली है वो किस तरह की होती है फ्रांस में अर्धर राष्टरपती प्रणाली होती है यानि कि वहाँ पर राष्टरपती तो हैं ही हैं साथी साथ वहाँ पर प्रधान मंत्री के अलग चुनाव होते हैं संसत के जो चुनाव होते हैं उसके द्वारा वहाँ पर प्रधान मंत्री का चुनाव किया जाता है राश्टरपती प्रधान मंत्री को वहाँ पर न्यूक्त करते हैं तो फ्रांस की चुनाव प्रणाली के बारे में हम बता रहे हैं और अभी वहाँ पर जो संसत के चुनाव हो गए हैं उसमें किसी भी दल को वहाँ पर अभी बहुमत नहीं मिला है और ये माना जा रहा है कि अब आपस में बातचीत करेंगे जो विभिन गड़बंदन हैं उनके पास बहुमत जुटाने की कोशिश करेंगे तो इसमें काफी लंबा समय वहाँ पर लग सकता है फ्रांस के में अगर हम राश्टरपती की बात करें तो वहाँ पर राश्टरपती जो संसत के चुनाव होते हैं संसत के चुनाव के बाद प्रधान मंत्री की न्यूगती राष्टरपती के द्वारा की जाती है और पी-एम पर घरेलू मामलों की जिम्मेदारी होती है अगर हम प्रधान मंत्री की बात करें फ्रांस के अंदर यानि कि जो राश्ट्रिय सुरक्षा है, विदेश नीती है, प्रधान मंत्री की जिम्मेदारी नहीं होती है और राश्ट्रपती वहाँ पर प्रधान मंत्री का चेहन करते हैं फ्रांस के अंदर में फ्रांस की चुनाव प्रणाली के बारे में हम बता रहे हैं और फिलाल कैसे वहाँ पर चुना होते हैं यह अगर हम आपको बताएं तो जैसा कि अभी मैंने आपको बताए कि राश्ट्रपती और संसत का वहाँ पर अलग अलग चुना होता है राश्ट्रपती का अलग चुना होता है और राश्ट्रपती जो हैं वहाँ पर सीधे जनता के द्वारा चुने जाते हैं फ्रांस के अंदर में और पहले चरण में किसी उमीद्वार को पचास फीसदी से अधिक बोट नहीं मिलने पर दूसरे चरण का वहाँ पर चुना होता है फ्रांस के अंदर में और संसत का भी चुनाव जो है वहाँ पर दो चरणों में किया जाता है एक चरण में संसत के चुनाव नहीं होते हैं, पहले चरण में अगर 50 फिसदी से अधिक जो बोट पाने वाले उमीदवार हैं, उन्हें विजही घोशित किया जाता है, और अगर किसी प्रत्याशी को 50 फिसद से अधिक नहीं मिलता, तो फिर दूसरे चरण का वहाँ पर चुन इद्वार हैं, वो दूसरे चरण में नहीं जा सकते, और सबसे अधिक बोट दूसरे चरण में जिसको मिलता है, जिस उमीदवार को, वो विजही घोशित किया जाता है, फ्रांस के अंदर में, और बहुमत पाने वाले दल का नेता प्रधान मंत्री चुना जाता है, और इस हैं, उन्होंने चुनाव बाद में होना था, लेकिन उन्होंने पहले चुनाव की घोशना कर दी थी, मैकरों की अगर हम बात करें हैं, फ्रांस के राष्ट्रपती की, तो वो 2027 तक वो राष्ट्रपती बने रहेंगे, उनकी पार्टी को बहुमत नहीं मिला है, लेकिन वो बने रहेंगे, और आएए अब अगली खबर की और हम आपको लिए चलते हैं, और जो अगली खबर है, वो रूस और युक्रेन के युद्ध से जुड़ी हुई है, रूस और युक्रेन के बीच में युद्ध और तेज होता जा रहा है, वाशिंटन वह होने वाली नैटो क नेताओं की एहम बैठक से एक दिन पहले कीव रूस के ताबड तोड हमलों से दहल उठा, युक्रेनी राश्टरपती जेलेस्की ने हमले का माकूल जवाब देने का संकल्प दो रहा है, युक्रेनी वायु सेना ने कहा कि दिन के उजाले में किये गए इन हमलों में किंजल हाइपरसोनिक प्रक्षेपास्त्र शामिल थे जो सबसे उननत रूसी हत्यारों में से एक हैं। देखा गया। हमले की चपेट में बच्चों का एक हस्पताल भी आया है जिसके बड़े हिस्से को नुकसान पहुचा है। युक्रेन के राश्पती वुलद्मीर जिलनस्की ने कहा है कि रूसी बंबारी में पांच युक्रेनी शहरों को विभिन प्रकार की 40 से अधिक मिसा प्राइलों से निशाना बनाया गया जिससे रहाइशी इमारतें और सारजनिक बुनियादी धांचे नश्ट हो गए हैं। बच्चों के अस्पताल में रात और बचाओ का काम युद्धिस तर पर जारी है। अस्पताल की दो मनजिला इमारत आंशिक रूप से नश्ट हो ग संकल्ब दो रहा है। में किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल शामिल थी जो सबसे उन्नत रूसी हत्यारों में से एक है। किंजल धोनी की गती से दस गुना अधिक रफ्तार से उड़ता है जिससे इसे रोकना मुश्किल हो जाता है। मध्य उक्रेनी शहर कीरवी रीह में हुए एक अन्य हमले में कम से कम दस लोग मारे गए हैं जबकि 47 लोग घायल हो गए हैं। अर्बन मधधस्ता नहीं कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि चीन, अमेरिका ये ये यूरोपी संग जैसी वैश्विक शक्तिया ही इसका नितरुत कर सकती हैं। ये संग ने उन्हें फटका लगाया है। जिलिंसकी ने कहा है कि शांती का मार्क कैसे हासिल किया जाएं। कीव अन्ने देशों के प्रस्ताओं का स्वागत करता है लेकिन इसमें यूक्रेणी द्रिश्रिकोंड विशेस रूप से दस सूत्री शांती योजना के साथ तालमेल बिठाना जरूरी है। उक्रेणी इस वशे के अन्त में शांती के अपने प्रस्ताओं पर विचार करने के लिए दूसरे अंतराश्टी ये शिखर सम्मेलन के आयोजन पर विचार कर रहा है। जिन में इसे लेकर पहली बैठक हुई थी जिसमें चीन ने हिस्टा नहीं लिया था। उधर वार्षा में पूलेंड के प्रधान मंत्री डोनाल टस्क ने यूक्रेण के राश्टरपती जिलन्सकी के साथ सुरक्षा समझोते पर हस्ता अक्षर किये। और इस वक्त हमारे पास ख़बर आ रही है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की रूसी राश्टरपती ब्लादीमिर पूतीन से मुलाकात हो गई है। और इससे समन्दित जानकारी हम आपको बाद में देते रहेंगे। फिलाल एक छोटा सब रेक लेते हैं। गैलेंट समझता है इसमेधारी अब डबल एम रिप्स के साथ गैलेंट एडवान्स T.M.T. रिबार निर्मान का रियल हीरो। जादा उपच और भरपुर मुनाफ़ा भी। दोनों भी लेके टोरी से, एक हाथ में खर्पतवार की हार और दूसरे हाथ में जादा पैदावार। अजे, आयायल के ट्रैक्टर बैंड का टोरी अब खर्पतवार होगा हक्का बड़ेगा मक्का। इसलिये तो हम लेलों के डि dramas है जेड़ेदी। हम आदा रसे जाड़े इसलिये तो हम लेलों के खर्पतव है। जेड़न थी मुलेता आदा की शेरती। मुठी मुठीर पारदी, ऋचछे मुठी मोठी ठेली चोले मसाले जहाँ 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 रिश्टे बनाए जहाँ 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 रिश्टे बनाए मुठवड फाइनांज से गोल लोन लेते हुए कोई डाउट नहीं है क्योंकि यहां है पूरी ट्रांस्पिरेंसी, 100% भरोसा और सुरक्षा, तभी तो मुथूट फाइन्स है, भरोसा इंडिया का, तो गोल लोन लेने के लिए कॉल करें, 1-800-313-1212. स्वागत है आपका ब्रेक के बाद, पी-म मोदी और रूस के राष्टरपती ब्लादिमीर पूतिन के बीच मॉस्को में मुलाकात हो गई है, तो इस वक्त की यह बड़ी खबर है, प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी रूस की आतरा पर हैं, और आज भारती समय के अनुसार, आज शाम को प्रधान मंत्री रूस पहुंचे थे, वहाँ पर प्रधान मंत्री मोदी का भाव्य स्वागत किया गया, और उसके बाद अभी इस वक्त की यह बड़ी खबर है कि प्रधान मंत्री मोदी की रूस के राष्टरपती ब्लादिमीर पुतिन से मुलाकात हो गई है, यह एतिहासिक रिष्टे हैं, दोनों देशों के नेताओं के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी और ब्लादिमीर पुतिन के जो आपसी सम्मंद हैं, वो काफी प्रधान मंत्री बने हैं, तब से लगातार कई मुलाकातें प्रधान मंत्री की हो चुकी हैं, रूस के राष्टरपत बलादमीर पुतिन से और काफी प्रगाड सम्बंद दोनों देशों के नेताहों के बीच में हैं और ये दोनों देशों के नेताहों के बीच में ये मुलकात हो गई है। प्रधान मंत्री की रूस की भारत रूस शिकर सम्मिलन में हिस्सा लेने के लिए प्रधान मंत्री वहाँ पर पहुंचे हैं वार्शिक शिकर सम्मिलन है दोनों देशों के आपसी संबंधों को मजबूत करने के लिए और आपसी जो साजिदारी है उसको मजबूत करने के लिए ये काफी महतवपूर्ण शिक्ति सम्मेलन है और ये मुलाकात भी इस वक्त की काफी महतवपूर्ण है यहाँ पर प्रधान मंत्री मोदी और रूस के राश्टोपती ब्लादिमीर पुतिन के बीच अब वहाँ पर ये मुलाकात होई है और ये जो बातचीत है ये भी काफी महत हुपूर है क्योंकि ये आपसी जो दुपक्षीय सम्द्ध है भारत और रूस के उसके साथ-साथ जो इस वक्त पर वैश्विक परिद्रिष्य है उसको लेकर भी ये मुलाकात काफी महत रुपूर मानी जा सकती है वैश्विक परिद्रिश्य की हम बात करें, क्षेत्रिय परिद्रिश्य की हम बात करें या दोनों देशों के जो आपसी संबंद हैं, जो दुपक्षिय संबंद हैं उसके लिहाज से ये मुलाकात काफी महतुपून है ये दिरिश्य हम आपको बार बार दिखा रहे हैं, रूस के राष्ट्रपती ब्लादिमीर पुतिन और भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के बीच में, ये महतुपूर मुलाकात मौसको में, आज शाम को प्रधान मंत्री मोदी मौसको पहुंचे थे, भव्या स्वागत वहाँ पर प्रधान मंत्री का किया गया था, रूस के उपर प्रधान मंत्री वहाँ पर पहुंचे थे, प्रधान मंत्री की अगवानी के लिए, और उसके बाद प्रधान मंत्री अभी मुलाकात कर चुके हैं, रूस के राष्ट्रपती ब्लादिमीर पुतिन से, और इस मु देशों के बीच में जो व्यापारिक संबंद हैं, सामरिक संबंद हैं, उसके अलावा सास्किर्तिक संबंद हैं, इन संबंदों को ले करके ये काफी महतुपोन मुलाकात हैं और ये दोनों नेताओं के बीच में एक तरह की निजी मुलाकात हैं क्योंकि कल भारत और रूस के बीच में वार्शिक शिखर सम्मिलन होना है जिसमें दोनों देशों के नेता प्रतिनिधी मंडल इस्तर की बातचीत करेंगे भारत और रूस किस तरह से अपने संबंधों को और आगे बढ़ाएं और किस तरह से जो दुपक्षिय संबंध अभी तक चले आ रहे हैं उसको और बातचीत होगी लेकिन ये जो इस वक्त की निजी मुलाकात है ये काफी महतुपोण है वैश्विक परिद्रिश्य की हम बात करें या उसके अलावा दुपक्षिय परिद्रिश्य की हम बात करें क्षेत्रिय परिद्रिश्यों की हम बात करें काफी महतुपोण ये मुलाकात है और सबसे बड़ी बात यह है कि प्रधान मंत्री मोधी के तीसरी बार प्रधान मंत्री बनने के बाद यह पहली मुलाकात है रूस के राश्टरपती ब्लादिमिर पुतिन और भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के बीच में इस से पहले अभी कुस दिनों पहले S.E.O की बैठक हुई थी लेकिन प्रधान मंत्री वहां पर नहीं जा पाए थे और अब ये काफी महत पूरू मुलाकात प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और रूस के राश्टरपती ब्लादिमीर पुतिन के बीच में और आपको ये भी बता दें कि दोनों नेताओं के बीच में जो निजी संबन्द हैं वो भी काफी प्रगाड हैं चाहे भारत में कोई बड़ा मुद्दा हो या रूस में बड़ा मुद्दा हो हम अमूमन खबरों में देखते हैं कि रूस के राश्टरपती ने प्रधान मंत्री मोदी को फोन किया प्रधान मंत्री ने रूस क नारेंद्र मोडी आज शाम को पहुंचे थे मौस्को वहां पर उनका भवी स्वागत किया गया रूस के ऊपर प्रधानमंत्री का स्वागत करने के लिए और उसके बाद अब प्रधानमंत्री की मुलाकात रूस के राश्ट्र पति ब्लादिमीर पुतिन के साथ ये दृश्य ह एतिहासिक इसलिए है क्योंकि प्रधानमंत्री तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद रूस के दौरे पर पहुंचे हैं उनका यह पहला दौरा है रूस का तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद और कल भारत और रूस के बीच में जो वारशिक शिखर सम्मेलन होता है वो होना है उसमें दोनों देशों के नेता प्रतिनी दिमंडल इस तर की बादचीत करेंगे लेकिन अभी की जो यह मुलाकात है यह काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि दोनों नेताओं के बीच में काफी महत्वपूर्ण बादचीत यहां पर हो रही है हाला कि अभी वहां प ब्लादिमीर पुतिन और भारत के प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी की मुलाकात हुई है मौसको में, आज शाम को प्रधान मंतरी मौसको पहुंचे थे, रूस की अपनी दो दिवसिये यात्रा के लिए, कल भारत और रूस के बीच में वार्शिक शिखर सम्मिलन होना है, और भा काफी एतिहासिक सम्मंद रहे हैं, दशकों के ये सम्मंद रहे हैं, भारत और रूस के बीच में सांसकिर्तिक जो सम्मंद हैं, वो काफी प्रगाड हैं, इसके अलावा रणनितिक सम्मंदों की हम बात करें, सामरिक सम्मंदों की हम बात करें, आर्थिक सम्मंदों की हम बात करें तो काफी मजबूत दोनों देशों के बीच में संबंद हैं और उस सब के बीच दोनों नेताओं के बीच में ये मुलाकात काफी महतुपूर्ण है और ये मुलाकात इसलिए भी महतुपूर्ण है क्योंकि हाल ही में कुछ समय पहले रूस में राश्टरपती चुना हुआ था वहाँ पर वहाँ की जनता ने राश्टरपती चुना ब्लादिमीर पुतिन को और भारत में तीसरी बार जब यहाँ पर चुना हुआ तो प्रधान मंत्री मोदी को यहाँ की जनता ने प्रधान मंत्री चुना तो यह काफी महत्मुण मुलाकात है सुधीर यादव हमारे सा ऑपने चाह पांच्वी बार रास्ट्वति पड़ के लिए चुने गए है अब आगमेत पुटिन और सीज ही वार पदामंधी मोदी का कारे कारिकल पीजरा है तो अपने अपने बहुत एहम है यह और जिस तरीके से दोलों वीडर ते पीछ में बॉंडिंग है पुष्रे दस स सर्दाइमिस्री मोली के समान में एक भोछ शायोजन के आ है बुद्राम सरी वहां होंगे और इसके बाद से जो बाइशमा भारत शुरूज से का समलेन है उसमें हिस्टा लेंगे जिस तरीके की इभी जा रहे हैं कि आर्थिक गतीदियों को किस तरीके से दोने देशों के दिन किस तरीके तो और ज्यादा बाड़ों किरिकी जाए यह को रिजिया रहेगा खास तार पर और युक्रियन रश्या वार के बादे जिस तरीके से भारत में हमेशा देखा है कि यूद्र किजी चीद का समाधान नहीं है शांती से बाद चीद होनी चाहिए तो इस परफिक्ष मे भी भारत जो रश्या युक्रियन वार के प्रिक्ष में भी जो अंतरास्थी है गद्वे दिया हैं उन पर भी जो चर्चा है उसको होने की संभावना है और खास बात अभी कुछ समय पहले चंचेगर कुछ भारती हैं जो हैं उनको वहां से निक्रीट करके जो रश्या नार है उनके बीच में आने वार खासा अभारत की कोशिश है कि जल से जल जो भारती है यहां है उन सदेश चुरचित पहुंच है इस बारे में भी जो राजना एक जो सोर्थ हैं वह हमें बता रहे हैं इस बारे में भी बात्चीत होने की संभावना है उत्तार परागरम करें बि पर हम आगे बड़े रक्षा इत्माम दे में समाम जो दूसरे चीज़ हैं इकनोमिक एक्टिवटी वो कैसे आगे बढ़ाए जाए यह सारे मुद्धे रहेंगे डिसकुशन से चंद शेकर सुदीर हम आपसे यह जानना चाहते हैं कि अभी जब यह दोनों नेताओं के बीच में निजी बातशीत भी हुई है यहाँ पर अभी रात्री गोज के लिए प्रस्टिजन पुतिन ने प्येम मोदी को अमंत्रित किया तो इसमें अभी आपचारिक तोर पर कोई बातशीत नहीं होगी जाहर तर दोनों लीडर्स मेलेंगी लेकिन जो आपचारिक तर पर अगर तो यह इन मुद्दों पर है वहाँ बहतर तरीके ते एक बहतर सुज़र माहौल में जो तमाम बैशिक मुद्दे हैं तो बरबाचीत हो नहीं होगी जाहर तो या दोनों देशों के नेताओं के बीच में आपसी बाचीत हो वो काफी महत पूर्ण है कल और भारतिये समधाय क भी कल प्रधान मंतरी संबोदित करेंगे डीडी नियूज की टीम वहाँ पर मौजूद है और पलपल की जानकारी आप तक पहुंचाएगी फिलहाल खबर दुनिया में आप हमारी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए नमस्कार कश्मीर से कन्या कुमारी तक कच्छ से कामाख्या तक राज्यों की राज़धानियों से प्रदेशों की कोने कोने तक होगी हर राज्य के हर हिस्से की पूरी खबर देखिए भारत एट सेवन खबर राज्यों की सो मौर से शुक्रवार शाम साथ बजे सिर्फ डीडी न्यूस पर